यहाँ पर हमें टाटा की AceGold की cng plus में काफ़ी शानदार रेंज यहाँ पर देखने को मिलेगी, लगभग से 380 किलोमीटर के पार तक की अगर आप करवाते हैं 18 किलोग्राम तक की cng टैंक को फुल। तो इसकी नई ऑन रोड कीमत क्या है, कैसे आप केवल एक लाख निन्यानवे हज़ार रुपये Downpayment करके गाड़ी को घर लेकर आएंगे और कैसे आपकी Emi पाँच हज़ार छह सौ के आसपास रहेगी, सारी बातें आपको बताएंगे। तो ऑन रोड कीमत से पहले गाड़ी के बारे में हम बात करेंगे। बेहतरीन कैबिन स्पेस, शानदार फीचर आपको मिल जाती है मीटर कंसोल के साथ। इसमें आपको दोस्तों तीन cng टैंक यहाँ पर ऑफर की जाती है सिक्स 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 किलोग्राम की, यानी कि अठारह किलोग्राम की। ऑफिशियली आपको तीन सौ पचहत्तर के पार यहाँ पर रेंज कही जा रही है। इंजन आपको मिल जाते हैं छह सौ चौरानवे सीसी का। पावर आपको देती है उन्नीस पॉइंट चार किलोवाट की। टॉर्क यहाँ पर जनरेट करती है इक्यावन न्यूटन मीटर की। बारह इंच की व्हील आपको ऑफर की जाती है। कार्गो बॉडी की लंबाई की हम बात करेंगे वो आपको मिल जाती है एट पॉइंट टू फीट की। तो AceGold cng की चौबीस के लिए एक शोरूम कीमत अभी चल रही है छह लाख नब्बे हजार रुपए से लेकर सात लाख पांच हजार रुपए के अंदर ही। और वहीं रजिस्ट्रेशन के चार्ज, आरटीओ और इंश्योरेंस की कीमत को शामिल करने के बाद ऑन रोड कीमत जिस कीमत पे हम गाड़ी को फाइनेंस करवाते हैं वो आपको पड़ेगी सात लाख पचपन हजार रुपए से लेकर सात लाख सत्तर हजार रुपए के अंदर ही। माइनर बदलाव दोस्तों संभव है, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर रेंज बता दी है। तो आप अगर करते हैं कम से कम एक लाख निन्यानवे हजार रुपए तक की Downpayment तो Loan अमाउंट आपको लेना पड़ेगा पांच लाख छप्पन हजार रुपए का। साढ़े आठ परसेंट ब्याज दर के हिसाब से पांच साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी ग्यारह हजार चार सौ रुपए की। छह साल की बात करेंगे नौ हजार आठ सौ, सात साल की बात करेंगे आठ हजार आठ सौ रुपए। सेकंड Downpayment हमने यहाँ पर ली है दो लाख निन्यानवे हजार रुपए तक की, तो आपको Loan अमाउंट लेना पड़ेगा चार लाख छप्पन हजार रुपए का। साढ़े आठ परसेंट ब्याज दर के हिसाब से पांच साल के लिए महीने के आपको देने पड़ेंगे नौ हजार तीन सौ रुपए। छह साल की बात करेंगे आठ हजार एक सौ रुपए, सात साल की बात करेंगे सात हजार दो सौ रुपए आपकी महीने की Emi बनेगी। अगर आप अपने Emi को लगभग से साढ़े पांच हजार रुपए के आसपास रखना चाहते हैं तो दोस्तों आपको करना पड़ेगा तीन लाख निन्यानवे हजार रुपए तक की Downpayment. इसमें आपको Loan अमाउंट लेना पड़ेगा तीन लाख छप्पन हजार रुपए का। साढ़े आठ परसेंट ब्याज दर के हिसाब से पांच साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी सात हजार तीन सौ रुपए की। छह साल की बात करेंगे छह हजार तीन सौ, सात साल की बात करेंगे पांच हजार छह सौ रुपए। तो आप यहाँ पर तीनों में से कोई भी प्लान ले सकते हैं। तो ये थी AceGold cng की रेंज और कीमत के बारे में अपडेट। समय के साथ कीमत में बदलाव संभव है तो मैं दोस्तों नई वीडियो लाता रहता हूँ, तो आप जानने के लिए सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।